नमस्कार, मैं जितेंद्र जैन और आप देख रहे हैं खबर Samay Jagat. आइए नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा तरीन खबरों पर।
भोपाल। ब्राह्मणों को लेकर आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत द्वारा दिए गए बयान का विरोध शुरू हो गया है। अखिल भारतीय ब्राह्मण समाज ने आरएसएस प्रमुख के इस बयान को दुर्भाग्यपूर्ण बताया है। समाज के अध्यक्ष पुष्पेंद्र मिश्रा ने कहा कि सबसे ज्यादा दुखद बात यह है कि देश के इतने बड़े संगठन का सर्वोच्च अधिकारी ऐसा गैर जिम्मेदाराना बयान दे रहा है। भगवान ने खुद कहा है कि जातियों का निर्माण उन्होंने ही किया है। जाति धर्म का विवरण देते हुए जातियों के क्या कर्तव्य है यह तक भगवान ने बताया है। जिन बातों को भगवान ने अपने शास्त्रों में उल्लेखित किया है तो फिर ब्राह्मणों पर ऐसा गंभीर आरोप कैसे लगाया जा सकता है? आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत का यह बयान राजनीतिक रूप से प्रेरित होकर या फिर भावनाओं में बह कर दिया गया बयान है। उन्होंने कहा कि ब्राह्मण समाज समाज हित की बात करता है, देश हित की बात करता है, मेल जोल करने की बात करता है।
आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत जी का बयान जो कि आज सोशल मीडिया में छाया हुआ है, मेरा ये कहना है कि ब्राह्मण मुख मासीत बाहुराजन्य है, ब्राह्मण ब्रह्मा के मुख से निकला है। यह यजुर्वेद में श्लोक लिखा हुआ है और पुरुषोक्ति में भी लिखा हुआ है। यह इनका कहना आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत जी का, मैं उससे इत्तेफाक नहीं रखता। और ऐसे मतलब भीष्म पितामह वो ब्राह्मणों के पुरोधा हैं और उनके कहे हुए वचन मेरे समझ में यह होता है कि वो लिखित हो जाता है, लेकिन उनको इस प्रकार के जो वक्तव्य हैं, जिन वक्तव्यों से उन्होंने किसी कार्यक्रम में उन्होंने कहा है, निश्चित ही यह मैं उसको गलत मानता हूं। और मैं ऐसे जो कि लगातार इन राजनीतिक जो भाषाएं हैं जो राजनीति के लिए की जाती हैं, उससे इत्तेफाक नहीं रखता हूं। खास तौर पर ऐसे वाक्यों के ब्राह्मणों ने जाति वर्ण व्यवस्था बनाई है। अरे जाति वर्ण व्यवस्था ब्राह्मण कौन होता है? आज यह शरीर है, शरीर को चार भागों में बांटा गया है, मुख है, हाथ है, पेट है, पैर है। उसी प्रकार से हमारी वर्ण व्यवस्था बनाई गई है। वर्ण व्यवस्था को कैसे, ये तो आ, हमारे यजुर्वेद, जो हमारे वेद हैं, जो हमारी ऋचाएं हैं, उनमें स्पष्ट शब्दों में लिखा हुआ है, उसको कैसे आप झुटला सकते हो, कैसे उसको गलत कह सकते हो? तो मैं इससे इत्तेफाक नहीं रखता हूं। और मोहन भागवत जी की जो कहे हुए शब्द हैं, इससे मैं बिल्कुल कतई इत्तेफाक नहीं रखता हूं। ब्राह्मण समाज लगातार लोगों के हित की बात करता है, देश के हित की बात करता है, संप्रदाय के हित की बात करता है और हम सब आपस में मेल जोल करने की बात करते हैं। आप पूर्व में जाओ, आप जब देखते देखते रहे होंगे 20 साल पहले जब शादियां होती थी तो सारे वर्ण व्यवस्था के लोग उस शादी में शरीक होते थे और सबका एक काम बांटा जाता था कि पंडित शादी करवाएगा, छत्री का ये रोल रोल रहेगा, नाई हमारे समाज के जो लोग होते हैं उनका ये रोल रहेगा और अन्य जो जाति के जो लोग होते हैं उन सभी जातियों के लोगों के उस शादियों में वो शरीक होते थे और उनका सबका अलग अलग रोल हुआ करता था। तो ये वर्ण व्यवस्था आज की वर्ण व्यवस्था नहीं है, वो हमारे भगवान ने मर, हमारी जो संरचना की गई है, जो हमारी रचना की है, ब्रह्मा के मुख से हम निकले हैं और ये जो पूरे संसार की रचना है वो ब्रह्मा ने की है, ब्रह्मा ने ही व्यवस्थाएं बनाई है। तो यह कहना गलत है कि ब्राह्मणों ने जाति व्यवस्था बनाई है।
खबर Samay Jagat के लिए कैमरामैन शिवम कुशवाहा के साथ आदित्य सराठे की report।
For latest news, subscribe to our channel and press the bell icon.